फ्रेंड्स, ZAYKA WITH ANKITA में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं एकदम ही सॉफ्ट, नरम, मुलायमदार, बहुत जल्दी डाइजेस्ट होने वाली और साथ ही High Protein रिच और weight loss के लिए परफेक्ट रेसिपी palak oats के चीले। बहुत ही जल्दी बनते हैं और खाने में इसका जो स्वाद है वो नॉर्मल चीले से बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन होता है। आपको बिल्कुल भी नहीं लगेगा कि ये जो रेसिपी है ना वो weight loss की रेसिपी, तो आप इसे हफ्ते में दो से तीन बार बना करके तो ज़रूर खाएंगे। हम इसे सर्व करेंगे अपने ठंडे ठंडे रायते के साथ। तो चलिए रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पे पालक के पत्ते ले लिए, ये देखिए ये मेरे घर के पालक के पत्ते हैं, एकदम फ्रेश हैं। तो सबसे पहले हम इसे ब्लांच करेंगे। यहाँ पे मैंने एक पैन में पानी को काफ़ी अच्छे से उबाल लिया है। अब हमारे जो पालक के पत्ते हैं हम उससे इसमें डाल देंगे। हमें यहाँ पे पालक के पत्तों को उबालना नहीं है, सिर्फ हम इसे गर्म पानी में डालेंगे जिससे कि इसका जो भी कड़वाहट है वो सारी चीज़ें निकल जाएंगी। इस तरह से हम उसे की सहायता से प्रेस कर देंगे जिससे जो पत्ते हैं वो काफ़ी अच्छे से हमारे गर्म जो पानी है उसमें मिल जाएंगे। ये देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पालक का जो टेक्सचर है वो काफ़ी चेंज हो चुका है। दो मिनट हम इसी तरह इसमें रखेंगे। दो मिनट हो चुका है और यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे जो पालक के पत्ते हैं वो एकदम ही ज़्यादा सॉफ्ट हो चुके हैं। ये देखिए अब हम इसे बाहर निकाल लेंगे और अब हम इसे ठंडा करेंगे। ये देखिए इस तरह से आप रेसिपी बनाएंगे ना तो बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी बनेगी और साथ ही बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है। वापस से हम एक पैन को अच्छे से गर्म कर लेंगे। अब हम इसमें oats डालेंगे। लगभग यहाँ पे मैंने आधा कप के करीब oats ऐड किया है। आप अपने अकॉर्डिंग oats को कम ज़्यादा कर सकते हैं। हमें यहाँ पर oats को दो मिनट के लिए रोस्ट कर लेना है। यहाँ पे मैंने तेल, घी, बटर कुछ भी ऐड नहीं किया है। हमें इसे ड्राई रोस्ट करना है जिससे कि जब हम इसका पाउडर बनाएंगे ना तो बहुत ही अच्छे से पाउडर बन जाएगा। आप इसका जो पाउडर मतलब जो हम आटा बना करके रेडी करेंगे ना, आप उसे एयर टाइट कंटेनर में भी स्टोर करके रख सकते हैं। तो ये देखिए जैसे ही ये रोस्ट होगा ना तो इसके जो फ्लैक्स है ना वो एकदम क्रिस्पी होना शुरू हो जाएंगे। तो दो मिनट हो चुके हैं, तो बस हम यहाँ पे गैस को ऑफ कर देंगे और अब हम इसे भी रूम टेम्परेचर में ठंडा कर लेंगे। हम बैटर तैयार कर लेते हैं। इसके लिए यहाँ पे मैंने जो पालक को उबाल करके रखा था वो काफ़ी अच्छे से ठंडा हो गया है। साथ ही यहाँ पे मैंने तीन से चार लहसुन की कलियाँ ली है, छोटा सा टुकड़ा मैंने अदरक का लिया है, हरी मिर्च ली है और साथ ही में धनिया के पत्ते लिए हैं। तो यहाँ पे मैंने मिक्सचर का जार ले लिया है। तो अब सभी को हम इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे और अब हम इसका एक स्मूथ पेस्ट बना लेंगे।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो हमारा पालक है वो काफ़ी अच्छे से ग्राइंड हो गया है, एकदम स्मूथ अभी नहीं हुआ है। हम यहाँ पे क्या करेंगे कि अपना जो oats को भून करके रखे थे ना, उसे इसमें ऐड कर देंगे। आप एक बार मेरे बताए गए तरीके से चीले बना करके देखिएगा, यकीन मानिए बहुत ही अच्छे चीले बनते हैं और बहुत जल्दी बन करके तैयार हो जाते हैं। oats डालने के बाद हम क्या करेंगे कि दो चम्मच यहाँ पे मैं बेसन ऐड करूँगी। तो ये देखिए, इससे एक ना थिकनेस भी आती है हमारे चीले में और बिल्कुल भी टूटता फटता नहीं है। और दो चम्मच ही के करीब मैं यहाँ पे सूजी ऐड करूँगी। ये देखिए, इसके साथ ही हम दही दही ऐड करेंगे। दही भी फैट कटर होता है, weight loss की रेसिपी है तो हम इसे दो चम्मच के ही करीब इसमें दही ऐड कर देंगे। वापस से हम इसे अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारा जो पेस्ट है वो बन करके तैयार हो चुका है। कलर आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब हम एक बाउल ले लेंगे, उसमें हमने जो बैटर बना करके रखा है उसे ट्रांसफ़र करेंगे। देखिए अभी आप देख सकते हैं कि बैटर जो है वो काफ़ी थिक है। इस तरह से हम इसे बाहर निकाल लेंगे। इतना थिक बैटर से हम चीले नहीं बनाएंगे। अब यहाँ पे जो मिक्सचर जा रहा है ना, उसमें मैं एक कप पानी डाल दूँगी और उसके साथ साथ इसका जो ढक्कन है उसे लगा देंगे। थोड़ा सा हम इसे सेक कर लेंगे। और ये देखिए पूरा जो मिक्सचर हमने बना करके रखा था ना पेस्ट, वो इसमें अच्छे से निकल गया, ऐड कर देंगे। अब यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं कि आपका जो बैटर है वो परफेक्ट है कि नहीं। तो एक बार अच्छे से मिक्स करेंगे, उसके बाद हम देखेंगे, क्योंकि हमने इसमें सूजी ऐड किया है ना, तो सूजी जो है वो पानी सोख करता है, तो हमें इसमें थोड़ा सा पानी एक्स्ट्रा ही डालना है क्योंकि हम इसे रेस्ट करने के लिए दस मिनट के लिए छोड़ेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारा जो बैटर है अभी भी काफ़ी थिक है। तो अगेन यहाँ पे मैंने एक कप पानी लिया है, तो आधा कप पहले डालूंगी, अगर ज़रूरत लगेगा तो दोबारा से भी आधा कप हम ऐड कर देंगे। ये देखिए यहाँ पे मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब हम इसे दस मिनट के लिए रेस्ट के लिए छोड़ देंगे। मिनट के बाद हम यहाँ पे इसे चेक कर लेते हैं और ये देखिए हमारा बैटर बिल्कुल रेडी है। अच्छे से एक बार और इसे मिक्स कर देंगी और ये देखिए मैं इसकी थिकनेस दिखा रही हूँ, बिल्कुल सही है। और ये जो ग्रीन ग्रीन दिख रहा है ना, ये बिल्कुल भी कलर एडेड नहीं है। ये जो भी कलर आया है वो पालक का ही कलर है। बहुत ही हेल्दी बनती है रेसिपी और फटाफट बनती है ना। आप इसे ना मतलब इसका बैटर बना करके आप इसे फ्रिज में भी रख सकते हैं। सुबह गर्मा गर्म इसे बना करके एंजॉय कर सकते हैं। बच्चों को लंच बॉक्स में भी इसे दे सकते हैं। जो हमारा बैटर है बिल्कुल रेडी है बनने के लिए। अब हम इसमें नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग कर देंगे।
और ये देखिए, नमक को हमेशा लास्ट में ही हमें ऐड करना है। तो बस अब हम फटाफट अपने चीले बनाना शुरू करते हैं। ये देखिए थोड़ा थोड़ा करके हम इसे बैटर ऐड करेंगे और इस तरह से हम इसे चम्मच पे फैला लेंगे। ये देखिए, इस तरह से आप डोसा भी इसका बना सकते हैं। बस ये है कि हमने जो सूजी की मात्रा और बेसन की मात्रा ली थी ना, तो हमें सिर्फ सूजी ही ऐड करना होगा और एकदम ज़बरदस्त हमारा जो है ना डोसा बन करके तैयार हो जाएगा। तो आज हम लेकिन हम यहाँ पे चीले बना रहे हैं। और ये देखिए, जैसे जैसे कुक होते जाएगा ना, इसका जो ऊपर की जो लेयर है ना, उसका कलर एकदम डार्क हो जाएगा। ऊपर की जो लेयर है वो आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से ड्राई हो चुकी है। तो बस अब हम इस तरह से साइड से इसके निकालते जाएंगे। ये देखिए, अगर ये कुक नहीं हुआ है तो ये साइड जो है वो अच्छे से नहीं निकलेगी। तो इस तरह से हम इसे पहले उठा के देख लेंगे साइड से कि ये अच्छे से कुक हुआ है कि नहीं। और ये देखिए, हमारा जो chilla है वो एक साइड से अच्छे से कुक हो चुका है। तो इस तरह से हम इसे पलट लेंगे। तो ये देखो, कलर आप यहाँ पे देख सकते हैं ज़बरदस्त तरीके से आया था। दोनों तरफ से हम इसे अच्छे से कुक कर लेंगे। अगर आपको रेसिपी पसंद आ रही है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। एक ही साइड में मैंने जो ऑयल है उसे ग्रीस किया था, दूसरे साइड में हम बिल्कुल भी ऑयल यूज़ नहीं करेंगे क्योंकि ये weight loss की रेसिपी है। और साथ ही अगर आप पालक डाल करके बनाते हैं ना तो बहुत ही हेल्दी बनती है और साथ ही इसका जो टेस्ट है चीले का वो भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। आप एक बार इस रेसिपी को मेरे बताए गए तरीके से बनाइएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा जो chilla है वो दूसरे साइड को भी अच्छे से छोड़ चुका है और परफेक्टली कुक हो चुका है। तो चलिए वापस से पलट लेते हैं। और ये देख, जो ये डॉट डॉट दिख रहा है ना, ब्राउन ब्राउन, ये हमारा जो chilla है वो पका है कि नहीं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं सुपर डिलीशियस हमारे ग्रीन ग्रीन पालक के चीले, जो कि काफ़ी हेल्दी हैं। अगर आपके बच्चे पालक खाना पसंद नहीं करते हैं तो आप इस तरह से चीले बना करके भी उनको दे सकते हैं। फटाफट बनती है रेसिपी और खाने में बहुत ही टेस्टी होती है। तो चलिए अब हम इसे बाहर निकाल लेते हैं। इसके लिए यहाँ पे मैंने एक प्लेट में किचन टॉवल रख लिया था और ये देखिए हमारा chilla. तो मैं आपको एक और chilla बना करके दिखाती हूँ। हम थोड़ा सा ग्रीस कर लेंगे। ये देखिए, आधा चम्मच से भी कम यू ऑयल यहाँ पे मैंने यूज़ किया है। अब हम इसमें बैटर और इस चीले को भी हम पाँच से सात मिनट के लिए अलट पलट करके सेकेंगे। अब इसके जो ऊपर की लेयर है ना वो काफ़ी अच्छे से ड्राई नहीं हुई है। हमने जो पहले का chilla बनाया था यहाँ पे आप उसे देख सकते हैं कि काफ़ी पतला पतला हमारा chilla बना है और ये देखिए एकदम रुमाल जैसे नरम है। इसी तरह से हम बाकी के भी चीले बनाएंगे। देखिए बिल्कुल भी मेरे हाथ में ऑयल नहीं आया है।
तो यहाँ पे ये एक साइड से अच्छे से कुक हो चुका है। ये देखिए साइड इस तरह से छोड़ देगा, इसके बाद हमें इसे पलट लेना है। और इस तरह से ना हम इसे प्रेस कर देंगे जिससे कि जो भी कच्चापन होगा ना वो भी निकल जाएगा। ये देखिए, अगर आपको रेसिपी पसंद आ रही है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे कि आपको मेरी हर रेसिपी का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। आपको मेरे चैनल पर weight loss से रिलेटेड और भी रेसिपी मिल जाएगी तो आप उसे ज़रूर विजिट कीजिएगा। और यहाँ पे देखिए दूसरे तरफ से भी हमारा चीला पक चुका है। इसका पता हमें तभी चलता है जब ये जो चीला है ना ये अच्छे से जो हमारी पैन है उसका सरफेस छोड़ देता है। ये देखिए, तो मैं आपको पलट के दिखाती हूँ। ये देखिए, अगर आपको सुपर क्रिस्पी चाहिए तो आप इसे दो मिनट के लिए और अच्छे से हाई फ्लेम में कुक करिएगा, जिससे कि एकदम क्रिस्पी क्रिस्पी बनेंगे। मुझे नरम मुलायम ही चीले पसंद है, इसलिए मैं इसे इसी तरह से पकाऊंगी। आप इस रेसिपी को दही के रायते के साथ, टमाटर की चटनी के साथ या फिर धनिया पुदीना की चटनी के साथ भी एंजॉय कर सकते हैं। तो चलिए अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। के साथ सर्व करने के लिए यहाँ पे रायता बना लेंगे। तो यहाँ पे मैंने दही ले ली है। दही के साथ साथ हम यहाँ पे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर देंगे। साथ ही यहाँ पे मैं थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर ऐड करूँगी। ऑप्शनल है, आप चाहें तो यहाँ पे हरी मिर्च भी कट करके ऐड कर सकते हैं। दोनों को अब हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और ये देखिए हमारे रायते का जो कलर है वो काफ़ी बेहतरीन दिख रहा है। तो इस तरह से आप भी अपने घर पर फटाफट रायता बना करके एंजॉय कर सकते हैं, जिसका टेस्ट हमें रोटी पराठों के साथ बहुत ही बेहतरीन आता है। साथ ही हम यहाँ पे जीरा, भुना हुआ जीरे का पाउडर ऐड करेंगे, जो पाचन के लिए बहुत ही अच्छा होता है। साथ ही रायते का जो टेस्ट है वो जीरा पाउडर अगर आप भून करके डालेंगे ना तो उसी से ही अच्छे से उभर करके आता है। तो ये देखिए सभी को हम यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर देंगे और हमारा फटाफट बनने वाला रायता तैयार है। ये प्लेटिंग कर लेते हैं। तो यहाँ पे जो हमारे एकदम नरम नरम मुलायम मुलायम चीले बने हैं उसको इस तरह से मैंने ट्रायंगल शेप में फोल्ड कर लिया है। अब एक एक करके हम यहाँ पे अपने जो चीले हैं उसे ऐड कर देंगे। अगर आपको मेरे बताने का तरीका पसंद आया होगा तो चैनल को लाइक कीजिएगा और साथ ही हम इसे सर्व करेंगे अपने ठंडे ठंडे रायते के साथ। रायते के ऊपर हम थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे, जिसकी से इसकी जो रंगत है ना वो बिल्कुल ही चेंज हो जाएगी। साथ ही हम इसके ऊपर डालेंगे थोड़ा सा भुना हुआ जीरे का पाउडर और यहाँ पे हमारी परफेक्ट मील बन करके तैयार हो चुकी है। तो अगर आपको रेसिपी पसंद आई होगी तो कमेंट ज़रूर करिएगा। चैनल पर अगर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, जिससे कि आपको मेरी रेसिपी का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। जल्दी मिलते हैं अपने एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा।